C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक 18 सफ़ा नंबर 102 आउट।
छुट्टी का दिन था। अरशद और नाजिया सुबह से खेल रहे थे। उन्होंने कई सारे खेल खेले। दोनों ने रस्सी कूदी, फिर छुपन छुपाई खेली, उसके बाद गिल्ली डंडा खेला। नाजिया ने क्रिकेट खेलने के लिए कहा। अरशद गेंद फेंकने के लिए तैयार हो गया। अरशद ने गेंद फेंकी। नाजिया ने ज़ोर से बल्ला घुमाया। गेंद मोहित के आँगन में चली गई। इस सफ़े पर कई तसावीर हैं। पहली तस्वीर में अरशद और नाजिया रस्सी कूद रहे हैं। दूसरी तस्वीर में अरशद और नाजिया छुपन छुपाई खेल रहे हैं। तीसरी तस्वीर में अरशद और नाजिया गिल्ली डंडा खेल रहे हैं और चौथी तस्वीर में वो क्रिकेट खेल रहे हैं।
सफ़ा नंबर 103
मोहित के घर ताला लगा हुआ था। अरशद और नाजिया का खेल रुक गया। नाजिया बोली कि उसे गेंद बनानी आती है। उसने अरशद से कपड़े, कागज़ और पन्नी लाने को कहा। वो खुद भी ये सब ढूँढने लगी। दोनों ने खूब सारी कतरनें और पन्नियाँ इकट्ठी कर लीं। नाजिया सुतली का टुकड़ा भी ले आई। नाजिया ने उन सबको मिलाकर एक गोला बनाया। गोले को सुतली से कस दिया। दोनों की पसंद की गेंद बन गई। खेल फिर से शुरू हो गया। इस सफ़े पर तीन तसावीर हैं। पहली तस्वीर में नाजिया के पास कई सारी कतरनें, सुतली और पन्नियाँ पड़ी हैं और दो बच्चे भी हैं जिनके हाथों में ढेर सारी पन्नियाँ हैं। दूसरी तस्वीर में एक लड़का रस्सी कूद रहा है और तीसरी तस्वीर में अरशद और नाजिया गेंद बल्ला खेल रहे हैं और गेंद को फटा हुआ दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर 104।
इस बार नाजिया ने गेंद उठाई, अरशद ने बल्ला उठाया। नाजिया ने गेंद फेंकी, अरशद ने ज़ोर से बल्ला घुमाया। गेंद खुलकर हवा में फैल गई। कपड़े, पन्नी और कागज़ हवा में बिखर गए। नाजिया ने उछलकर एक कपड़ा पकड़ लिया। नाजिया उछल उछल कर आउट आउट चिल्लाने लगी। वो हाथ में कपड़ा लेकर आउट आउट कहते हुए दौड़ी। इस सफ़े पर दो तसावीर हैं। पहली तस्वीर में नाजिया गेंद को सुतली से बाँध रही है और दूसरी तस्वीर में वो आउट आउट कहती हुई भाग रही है और उसके हाथ में हरे रंग की कतरन है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.